तारीफ जो होती है तारीफ बहुत बड़ी चीज है तारीफ करना सीखो तुम्हें औरत की तारीफ करनी आनी चाहिए तुम जिस लड़की को अपनी गर्फरेंड बनाना चाहते हो जिसके साथ अपनी पूरी जिन्दी उजारना चाहते हो जिसे तुम अपनी वीवी बनाना चा कैसे ना कैसे दूसरों का दूर से ही दिल जीतने की। कैसे वो दूसरों को दूर से ही अट्रेक्ट करती हैं अपने फैशन के जरीए, कपड़ों के जरीए, चलने के तरीके के जरीए, अपनी अवाज के जरीए मेकप के जरीए हर औरत कहीं न कहीं ये कोशिश कर रही है कि वो दूसरों को अट्रेक्ट कर सके दूसरों को अपनी तरफ खींच सके क्यों? ताकि उसे तारीफ मिले औरत के लिए तारीफ एक ऐसी चीज़ होती है जैसे मचली के लिए पानी होता है मचली के लिए जैसे जल की कीमत होती है वैसे ही एक औरत के लिए तारीफ की कीमत होती है हाँ उपर उपर से तुम किसी भी लड़की से पूछो कोई लड़की तुम्हें नहीं कहेगी कि उसे अपनी तारीफ सुनना अच्छा लगता है तुम खुद नहीं कोगे कि तुम्हें अपनी तारीफ सुनना あच्छा लगता है, लेकिन natural behave जो है इंसान का हर इंसान को खासकर लड़केओं को अपनी तारीफ सुनना पसंद होता है, हर इंसान कहीना कहीन चाहता है कि उसकी तरिफ की जाए उसे specially महसूस करवाया जाए उसे लगे अंदर से कि उसने पैदा होकर कोई गलती नहीं की है और हमारे समाज में जो औरतों की हालत होती है लड़कियों की जो हालत होती है उससे तो आपको सीधा-सीधा समझ में आना चाही कि औरत क्या चाहती सबसे पहले औरत को चाहिए होती है respect वो जैसी है, वो कितनी अच्छी है उसकी वैसे तारीफ तुम करो अगर वो तुम्हारे पास आ गई है, तुम्हारे पास बैठी है तुमसे बातें कर रही है, फोन के उपर तुमसे बातें कर रही है तुम्हारे साथ कॉलेज में है, स्कूल में है तो जैसी वो है उसकी वैसी तरीफ करो अगर उसकी बाते अच्छी है तो उसे बताओ कि वो बहुत अच्छा बोलती है अगर उसकी वाज अच्छी है तो उसे वैसे बताओ अगर उसकी आखें प्यारी हैं, उसके बाल प्यारी हैं, उसके कपड़े पहने का तरीका अच्छा है तुम्हें जो उसमें अच्छा लगता है उसे बताओ ऐसा नहीं होता कि औरत की आखों की तरीफ नहीं करनी चाहिए जा उसके होटों की तरीफ नहीं करनी चाहिए जैसे कि मैंने कहा कि लड़के हमेशा कोशिश करती रहती है जवान दिखने की दूसरों को अट्रैक्ट करने की और हमेशा वो जवान क्यों लगना चाहती है ताकि उनको पता है कि मर्द हमेशा खुबसूरत और्थों की तरफ देखता है खुबसूरत औरतों को ज्यादा रिस्पेक्ट देता है उनके लिए बस में बैठा होता है उनके लिए सीट छोड़ देता है जगा छोड़ देता है ट्रेन में बैठा होता है तो वो चाहता है कि खुबसूरत औरत कोई उससे बात करे वो लल्चाई हुई नजरों से उसके प्यासी नजरों से उसकी तरफ देखता है जैसे वो कोई परी हो जैसे वो आसमान से उत्र कर आई हूँ तो हर औरत की उसके अंदरे इच्छा होती है कि दूसरे उसको समझें दूसरे उसके कामों की तरीफ करें दूसरे उसे दिखाएं कि उसने इस धर्ती के उपर आकर कोई गलती नहीं की है कोई पाप नहीं कर दिया है आज कल तुम यह जो सोशल मीडिया पर देखते हो एप्स पर देखते हो लड़किया डांस कर रही है नाच रही है, कूद रही है कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है, उल्टी सीधी हरकतें करती हैं, कैसे कैसे वो लोगों का ध्यान अपनी तरफ खीचना चाहती है, तुम्हारे इसाब से तुम्हें अगर तुम्हें एक समझदार हो, थोड़े ज्यादा मैचोर हो गए हो, तो तुम्हें वो चीजें जैसी होती हैं, नहीं, ये नैचरल विहेव है, औरत को तारीफ चाहिए और वो उसको कैसे भी हासिल कर लेती है, फिर चाहे उसे कुछ भी करना पड़े, और जरूरी नहीं है कि किसी इनसान की आपको जोटी ही तारीफ करनी है, अगर तुम किसी को प्यार करते हो, अपनी ग आठ है, एक कला है, तारीफ करना तुम्हें सीखना पड़ेगा कि तारीफ कैसे करनी चाहिए, तुम्हारे शब्द क्या होने चाहिए, तुम्हारे खड़े होने का स्टाइल कैसा होना चाहिए, तुम्हारे अवाज कैसी होनी चाहिए, तुम्हें कैसे तारीफ करनी है, इन किसी उसको महसूस करके शब्दों को अपने हैसासों को महसूस करके अपने चाहने वाले की अपने गल्फरंड की तरीफ करो लड़कियां भी लड़कों की तरीफ करती हैं लेकिन उनका तरीका थोड़ा अलग होता है लड़कें कैसे लड़कों की तरीफ करती है वो आगे हम चलो बात करेंगे और लड़कों को लड़कें की तरीफ कैसे करनी चाहिए उसके उपर भी हम आगे बात करेंगे मैं आपको बताऊंगा फिलहाल इतना समझो के तरीफ असर करती है चाहे आप कैसे भी करो तारीफ बहुत अच्छी चीज़ होती है तारीफ करने से कभी भी आपको हिचकिचाना नहीं चाहिए हर इनसान चाहता है कि दूसरे उसको बताएं कि वो कितना अच्छा है दूसरे उसको बताएं कि वो कितना खुबसूरत है तरह तरह के तरीके अपनाते हैं ताके कोई एक नजर उनको देखे और उनके लिए थोड़ा टाम तालिया लगा दे कोई उनको एक लाइक दे दे कोई उनको एक कमेंट दे दे सिर्फ सोशल मीडिया पर नहीं आम इंसान में भी इंसान ऐसा ही होता है लेकिन आम जिंदगी में वो आपको उतना दिखाता रही है उतना शू आफ नहीं करता लेकिन सोशल मीडिया की जरीए वो सिधा सिधा आपको बता देता है कि उसे क्या चाहिए उसे इज़च चाहिए उसे रिस्पेक्ट चाहिए उसे प्यार चाहिए है ना तो ये सारी चीज़ें क्या है ये किस चीज़ को दरशाती है हर इंसान अंदर से दुखी है दुखी होना इंसान की आदत होती है और औरतों की तो खास कर दुखी होने की आदत होती है वो तो कहीं से भी कोशिश करके negativity ढूंड लेती है और फिर सारे तरीके अपनी negativity को दूर करने के वो करती है कभी नाचती है, कभी कूती है कभी कपड़े चेंज करती है कभी कुछ करती है, कभी कुछ तो अगर तुम किसी की तारीफ कर सकते हो तो करो तारीफ करने में कभी भी हिचकिचाओ मत तारीफ एक बहुत खुबसूरत चीज है तुम्हें हमेशा तारीफ की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और पूरी रिस्पेक्ट से इज़त से किसी की तारीफ करनी चाहिए तो याद रखना लड़कियों को तारीफ बहुत अच्छी लगती है चाहे वो आपके सामने नहीं बोलती लेकिन तुम्हें अक्सर तारीफ करनी नहीं आती इसलिए लड़की तुम्हारे हाद से निकल जाती है तो तारीफ करने का हिनर सीखो यह बहुत ज़रूरी है और यह चीज़ें तुम्हारी पूरी जिंदगी में काम आती